अब आपको बताएंगे कि ऐसा केचिन मनाने में आपका कितना चार्ज लगेगा कितना जो लगा जाएगा इसके अंदर आपको सबीत तरह से अच्छे तरह से दिखाएंगे हम यह आगे की देखें जो मारा सामने की पट्टी है उसमें हम डवलमोल्डिंग दिया है पिलकुल सामने से इसकी थिकनेस है वो करीबन 2 इंच के करीब हो जाएगी आसे आगे से यह हमने दिया है और जो हमने साइड इपेश में बीच की डिजाइन नहीं थी, इसके अंदर हम बीच की डिजाइन भी है और इसके सिंक का जाता है साथ में ये सबी का management निकल जाता है दोस्तो उपर का हम kitchen का जो माप रहता है वो कैसे लेते हैं दोस्तो उसको raining put के इसाफ से माप लेते हैं दोस्तों यहां से जो fixed charge रहता है कि आप मानगा चलिए हर जगह पर अलग-अलग माप होगा उसका उससे ज़्यादा थोड़ा बहुत उपरने चेवर भी सकता है उससे ज़्यादा फरकने बढ़ेगा आपको उसको मानकर चलिए हम 2500 रुपे 2500 से 300 रुपे के शुकेर पिट के अंदर अपना जो kitchen है उसका फ्लेट फारम आता है और यह आगे की जो पट्टी है यह पट्टी आपने जो देखी है यह पट्टी लगाई है यह extra बीच का जो step है सवार लखने के लिए वो अलग लगाई हुए इसका charge आपको अलग देना पड़ सकता है दोस्तों वरना नहीं तो जो उपर का step आता है kitchen का यह side face है इसका भी आपको extra लगेगा charge यह उपर का फ्लेट फरम है उसका माब डाइसो के डाइसो से 300 कीवीज में रहता है दोस्तों आप ऐसा मान के चलिए हमने जो यह kitchen मनाए है त्यार है बिल्कूल side face और यह अंदर के जो हमने सामने पट्टी लगाई है यह kitchen आप मान के चलो तो cost इसकी length है वो है इधर 10 feet है सामने और इधर हमारी जो kitchen की full length है वो 8 बटे 10-8 का kitchen है हमारा यह 3 feet का हमने जो side में है 10 feet के अंदर उसको 3 feet का हमने जो fridge आती है उसका जो खांचा है यहाँ पर रखा हुआ है बाकी air में गुम गया 7 feet इधर रह गया हमारा 7 feet में 2 feet का इधर निकल गया और 6 feet इधर रह गया 6-6, 12, 13 13 feet के अंदर यह हमारा जो kitchen है इसका दो charge होता है दोस्तो आपको बता है 200 रुपे से लेकर 300 की बीच में charge रहता है दोस्तो मॉल्डिंग के इसाफ से according इस kitchen का और यह side जो अपना side का है वो अलग रह जाता है दोस्तो इसका माप फिर वही से निकलेगा दोस्तो जहां से 200 रुपे स्टेर फिट चलता है तो side face का भी 200 रुपे स्टेर फिट चलेगा इसके अंदर kitchen के अंदर डाइसर पर आता है वो sink लगेगा निच्ची के जो निच्ची के जो खड़े stand आते हैं दोस्तो उसमें वो खड़े stand भी लगेंगे इतना काम हो जाने के बात हैं दोस्तो यह इसका माप निकल जाता है दोस्तो यह kitchen आपको लफज़ाग 11 से 12,000 के रुपए के बीच में बन कर त्यार हैगा दोस्तो इसके अंदर ओर भी काफी डिजाइने भी आती है हमारे उसका चार्ज अलग रहता है दोस्तो डिजाइन के अकॉर्डिंग जो इसका है जो हमने जो party जो आप बात करो उससे तो थोड़ा बहुत कोई दिक्त नहीं है इतना काम करें तो उसके अंदर खांचे भी डालते कोई दिक्त नहीं है सामने के पट्टी चिपका दे लेकिन कुछ extra charge लेते हैं लोग इसी तरह से दोस्तो अभी आप देखिए इस kitchen का शांदर look है दोस्तो इसके अंदर और इसका हैर तरह कहेगा जो पट्टी लगती है उसका बनाने का व्यूँ हमने वीडियो में डाला है और आगे जो भी अच्छे quality की design हम बनाएंगे उसका वीडियो भी आपको जुरूर मेरे channel पर मिल जाएगा आगे तो वीडियो कैसा लगा दोस्तो आप जुरूर बताए वीडियो अच्छा लगा हो तो पलीज दोस्तो अपने दोस्तों के साथ में share भी करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए goodbye take care